आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अगर आप अपनी रिटर्न फाइल नहीं करते हैं तो आपको पचास हज़ार की PENALTY लग सकती है। ऐसा एक नोटिस हमारे एक क्लाइंट को आया, हमारे एक मेंबर को आया। अब हमें देखना ये है क्या ये नोटिस गलत है या सही है। आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे होंगे type of notice order general penalty. भैया PENALTY की स्पेलिंग गलत है, कोई बात नहीं, डिपार्टमेंट से भी गलती हो जाती है। लेकिन ये क्या कहता है, show cause notice for general penalty, कि हमने आपको शो कॉज नोटिस भेजा है जनरल PENALTY के लिए। जब जनरल PENALTY की बात करते हैं तो जनरल PENALTY लगती है सेक्शन 125 में। जब हम इस नोटिस को व्यू करते हैं, जब इस नोटिस को व्यू करते हैं तो ये नोटिस खुलकर आता है और इसमें लिखा जाता है कि सेक्शन 125 के अंदर आपको PENALTY लग गई पच्चीस हज़ार सी जी एस टी की और पच्चीस हज़ार एस जी एस टी की। जब हमने इनसे कारण पूछा कि भाई कारण बताओ ये PENALTY किस बात की लगी है, तो इन्होंने कहा एनेक्सचर खोलकर देख लो, एनेक्सचर में हमने तुम्हें बताया है। और मजे की बात, जब हम एनेक्सचर खोलने गए तो एनेक्सचर खुला ही नहीं। तो हमने इस नोटिस के ऊपर से पढ़ने की कोशिश करी कि भैया ये PENALTY किस चीज़ की है। जब हमने इस PENALTY को पढ़ा तो इन्होंने कहा कि सेक्शन 125 में हमने PENALTY लगाई है। और देखो कारण क्या देते हैं ये PENALTY लगाने का, इसका कारण समझना, कारण पढ़कर आपको हंसी आ सकती है। क्या कहते हैं, return not filed by the dealer, कि डीलर ने रिटर्न नहीं फाइल करी, या return not filed by the dealer और लेट फाइल, कि भैया अगर आप अपनी रिटर्न लेट फाइल करोगे तो हम तुमसे सी जी एस टी की PENALTY पच्चीस हज़ार ले लेंगे और एस जी एस टी की PENALTY पच्चीस हज़ार। ये बात है नवंबर 2020 की, कि आपने नवंबर 2020 की रिटर्न को लेट फाइल करा। भैया मैं ये पूछना चाहता हूँ आप सब लोगों से जो लोग हमारी VIDEO देख रहे हैं, कि अगर कोई व्यक्ति अपनी थ्री बी लेट फाइल करता है तो भैया इसके लिए ना एक एस ओ पी इशू किए गए थे कि भाई हम ये वाले प्रोसीजर डिपार्टमेंट फॉलो करेगा कि अगर किसी ने अपनी थ्री बी फाइल नहीं करी तो वो नोटिस भेजा जाएगा, किसके अंदर, सेक्शन 46 के अंदर, कि भाई आप अपनी थ्री बी फाइल कर लो। उसके बाद भी अगर फाइल नहीं होती है तो सेक्शन 62, 63 लगेंगे। किस चीज़ के लिए लगेंगे, बेस्ट जजमेंट असेसमेंट के लिए। लेकिन यहाँ पर ये जो डिपार्टमेंट ने पचास हज़ार के लिए नोटिस भेज दिया, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ सही है या गलत है। सर आपका क्या मानना है? भाई मेरे हिसाब से तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि अगर मैं सेक्शन 125 को पढ़ता हूँ तो सेक्शन 125 कहता तो है कि भाई अगर आपने कोई रूल्स वॉयलेशन करा तो हम उसकी PENALTY लगा देंगे भाई, लेकिन ये PENALTY लगनी नहीं चाहिए, क्योंकि इसके लिए सेक्शन 47 में ऑलरेडी लेट फीस का प्रोविजन है। तो जब हम लेट फीस दे रहे हैं और डिपार्टमेंट ने एसओपी जारी किया है तो ये पचास हज़ार की PENALTY लगाना बिल्कुल ही गलत है। अगर आप पोर्टल पर जाके देखोगे तो यहाँ पर इस तरह का ये नोटिस इश्यू हो रखा है जो बिल्कुल गलत है। जब हम इसकी अटैचमेंट खोल के देखते हैं, जब हम इसकी अटैचमेंट खोलकर देखते हैं तो ये अटैचमेंट ओपन ही नहीं होती है, डाउनलोड ही नहीं होती। ऐसा बहुत केसेस में देखा गया है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो इस व्यक्ति ने जो अपनी रिटर्न फाइल करी है नवंबर की, वो फाइल कर दी। हाँ, मैं ये मानता हूँ उसने लेट फाइल करी है। तो भैया जब हमने लेट फाइल करी है अपनी रिटर्न को तो हमने लेट फीस दे तो दी, तो अब हम तुम्हें पचास हज़ार की PENALTY कैसे दें? तो ये बिल्कुल ही सरासर नाइंसाफ़ी हो रही है। तो अगर आप यहाँ पर चेक करेंगे तो रिटर्न फाइल हो चुकी है। सर अब हम इस केस में करें तो करें क्या, ये आप जरा हमें बता दो। तो मैं आपको बता देता हूँ इस केसेस में करना क्या होता है। देखो इस केसेस में अगर आपने रिप्लाई नहीं करा तो आपके लिए बड़ी समस्या हो जाएगी। सर ऐसा क्यों हो जाएगा? भाई देखो डिपार्टमेंट से जो भी नोटिस इशू होते हैं आपको उसका रिप्लाई करना जरूरी है। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि भैया इन्होंने अपनी रिटर्न फाइल कर दी थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नवंबर महीने के लिए नोटिस आया है और जब हम नवंबर की थ्री बी सर्च कर रहे हैं तो इन्होंने नवंबर महीने की थ्री बी को सत्रह जनवरी को फाइल करा। मैं ये बात मानता हूँ कि भाई इन्हें ये दिसंबर में फाइल करनी थी, लेकिन उन्होंने सत्रह जनवरी को फाइल करा और सोलह जनवरी को ये नोटिस इनके पास आ चुका था। अब यहाँ पर ये समझने वाली बात है कि अब इस नोटिस का करे क्या। देखो पहली बात तो मेरी गवर्नमेंट से अपील है, मेरी डिपार्टमेंट ऑफिसर से अपील है, फाइनेंस मिनिस्ट्री से अपील है, हाथ जोड़कर अपील है कि भाई अपने ऑफिसर्स को समझाओ कि जो एसओपी इशू किए हैं, जो circular time to time issue होते हैं उसे फॉलो करें। ये अननेसेसरी एक मेंटली प्रेशर बनाया जाता है, ये अननेसेसरी एक हरासमेंट है किसी असेसी की। सर हरासमेंट कैसे है? देखो भाई असेसी को तो कुछ नहीं पता, असेसी पे जब पचास हजार की PENALTY का नोटिस आएगा वो डर जाएगा। जब वो डर जाएगा और उसे तो पता भी नहीं है नोटिस इशू हो चुका है, अगर उसने अपने पोर्टल को खोलकर नहीं देखा, जब वो व्यक्ति डर जाएगा, जब इसे देखेगा तो वो हमारे तुम्हारे किसी प्रोफेशनल के पास जाएगा और कहेगा भैया मैं क्या करूं। अब अगर हम इसका रिप्लाई नहीं देते हैं तो क्या होगा? अगर हम इसका रिप्लाई नहीं देते हैं तो ये चांसेस है कि भाई डिपार्टमेंट क्या है, एक ऑर्डर इशू कर दे। कैसे ऑर्डर इशू कर दे कि भाई हम इसमें आपकी डिमांड लगाते हैं, या तो वो प्रोसीडिंग ड्रॉप कर दे या वो डिमांड लगा दे। तो हमारे को करना क्या है, इसका एक सिंपल रिप्लाई बनाकर देना है कि भैया इस तरह का जो नोटिस है हमने ये रिटर्न फाइल नहीं करी थी, लेट फाइल कर दी थी और लेट फाइल के साथ साथ हमने लेट फीस भी दी है और जो एसओपी इशू की गई है डिपार्टमेंट के जरिए वो एसओपी के अनुसार आप इस तरह की PENALTY नहीं लगा सकते।
अगर आपको असेसमेंट करनी है तो सेक्शन 62 में असेसमेंट कर सकते हैं। लेकिन ये रिप्लाई जो भी बनाएगा, चाहे आप बनाओ चाहे मैं बनाऊं, तो एक फीस लेगा ना, 2000, 4000, 5000, 10000 एक फीस लेगा। तो ये फीस अननेसेसरी क्लाइंट पर जाएगी। फिर इस रिप्लाई को ऑनलाइन सबमिट भी किया जाएगा, ठीक है। तो एक टाइम कंज्यूमिंग है, ये वेस्टेज ऑफ टाइम है किसी प्रोफेशनल्स का। अगर वो डिपार्टमेंट चला गया तो डिपार्टमेंट में जाकर टाइम खराब हो जाएगा। तो भैया इस तरह के नोटिस या ऑर्डर मेरे हिसाब से कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, ये इशू नहीं होने चाहिए, ये बिल्कुल बेकार है, इसमें सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्टेज है। डिपार्टमेंट को समझना चाहिए कि इस तरह के नोटिस भेजने से बचें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है इस तरह के नोटिस भेजकर असेसी को परेशान किया जाता है। तो भैया ऐसी चीजों से डिपार्टमेंट को बचना चाहिए। और असेसी लोग आप भी समझदार हो जाओ, अपनी रिटर्न टाइम पे फाइल करो ऐसे नोटिस से बचने के लिए। हालांकि ये नोटिस गलत है, लेकिन अब आपका टाइम लग जा रहा है, मेरी बात को समझो, मैं क्या कह रहा हूँ, आपका टाइम वेस्ट हो जा रहा है। इसका रिप्लाई तो बन जाएगा, PENALTY हट जाएगी, बिल्कुल हट जाएगी PENALTY, कोई डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये PENALTY गलत लगाई गई है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना क्या ये वीडियो आपको अच्छी लगी या नहीं। अगर अच्छी लगी है ना तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर करना, जिससे कि ये हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री तक को भी पहुंच जाए वीडियो, उन्हें पता लग जाए कि उनके जो ऑफिसर्स हैं, जो डिपार्टमेंट में बैठे लोग हैं, वो एसओपी फॉलो नहीं कर रहे, वो तो अपनी मर्जी से नोटिस इशू करे जा रहे हैं, जो कि एक सरासर गलत है। अगर आपके पास भी ऐसा कोई नोटिस है या ऐसा कोई हरासमेंट है तो आप हमें भेजिएगा, हम कोशिश करेंगे उसे अपनी मैगजीन में कवर करने की। मैगजीन तो आपको मज़े से मिल रही होगी, सॉफ्ट कॉपी सबको मिल रही होगी, हार्ड कॉपी में 2-4% में इशू है, बाकी सबको मिल रही होगी। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना मैगजीन कैसी लगी। और अगस्त एडिशन में बहुत सारी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आने वाली है। अगर किसी ने मैगजीन सब्सक्राइब नहीं कराई है तो इन नंबर पर व्हाट्सअप करके मैगजीन सब्सक्राइब करा ले। और हाँ, अगर आप हमारा पेन ड्राइव कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो आप परचेज कर सकते हैं, क्योंकि अब 6 मंथ में भी हमने अनलिमिटेड व्यूज़ आपको दे दिए हैं। तो अगर आपको पेन ड्राइव लेनी है तो वो भी परचेज कर सकते हैं। हाँ जी, संडे टू संडे अब वेबिनार नहीं हो रहे, अब दिल्ली के अंदर हमारा फेस टू फेस बैच चल रहा है, तो दिल्ली एनसीआर वाले उसका बेनिफिट उठा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना और अपने दोस्तों से चैनल को सब्सक्राइब कराना। इस वीडियो को देखने के लिए मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.